Hello guys, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सेलक्रोनिक का Galaxy six G eight kilowatt solar inverter के बारे में, जो कि हाइब्रिड solar इन्वर्टर है, जिसकी रिव्यू करके आप लोगों को बोलेंगे, फुल रिव्यू करेंगे इन्वर्टर की क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, सब कुछ बोलेंगे, फुल वीडियो देखते रहना दोस्तों। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। यह है हमारा इन्वर्टर की बॉक्स, जो कि यहाँ पर कंपनी ने दो बॉक्स भेजा है हमारे पास। आप देख सकते हो ऊपर का जो बॉक्स है इस पर मेंशन भी है, जो कि जी बॉक्स एट किलोवाट ऐसा करके मेंशन है। हमारा जो मेन पार्ट है वो नीचे इन्वर्टर है, तो इन्वर्टर को पहले हम खोलते हैं दोस्तों, देखते रहना फुल वीडियो। आप देख सकते हो कितनी अच्छी से आ, मतलब कि अच्छे से पैक किया है इन्वर्टर को। इसकी जो लुक है वो काफ़ी अच्छा लुक है, आप देख सकते हो। सेलक्रोनिक का ब्रांडिंग भी यहाँ पर मेंशन है। इसके अंदर जो आपको देखने को मिलेगा वो है कि ये dual MPPT technology based है इन्वर्टर, मतलब कि इसके अंदर आप मान लीजिए आठ किलोवाट का इन्वर्टर है तो आप इसके ऊपर चार किलोवाट करके आठ किलोवाट का पैनल लगा सकते हो इसके ऊपर दोस्तों। चलिए देखते हैं इन्वर्टर के साथ और क्या क्या मिलता है हमें बॉक्स के अंदर दोस्तों। आप देख सकते हो इन्वर्टर के साइड पर कुछ पड़ा है, हमने उसको निकाला। देखते हैं इसके अंदर क्या है दोस्तों। इसके अंदर कुछ वायर और एक सिटी ट्रांसफार्मर है शायद। हम देखते हैं इसको खोल के क्या क्या है इसके अंदर। हाँ दोस्तों, हमने सही बोला, इसके अंदर है सिटी ट्रांसफार्मर। इसका जो मेनली काम है, ये जो इन्वर्टर है आप जिस दिन घर पर इंस्टॉल करोगे उस दिन से आप इसे ऑन ग्रिड पर भी यूज़ कर सकते हो दोस्तों। इसका सीटी सेंसर का जो मेनली काम है वो कि आपकी जो ग्रिड है घर की, मतलब कि जो solar पर जो ग्रिड आपकी जनरेट होगी उसको आपकी जो इलेक्ट्रिक पोल पर उससे जाने नहीं देगा दोस्तों। ये ब्लॉकर का काम करते हैं, मतलब कि आपकी जो ग्रिड है उसको एक्सपोर्ट नहीं होने देगा दोस्तों। जब तक आपको नेट मीटरिंग नहीं मिलता तब तक आपको इसे यूज़ करना पड़ेगा कम से कम। इसका जो मेन काम है ये ब्लॉक करता है, मतलब कि आपकी जो इन्वर्टर की जो आउटपुट पावर है इसको आपकी जो ग्रिड है उस पर भेजता नहीं दोस्तों, ब्लॉकर का काम करता है, इसलिए इसको सीडी ट्रांसफार्मर बोला जाती है। एक सौ एम्पियर का सीडी ट्रांसफार्मर है दोस्तों। चलिए रखते हैं इसको साइड पर। और देखिए इस पर एक केबल है। मेनली ये जो केबल है इसका जो मेन काम है वो है कि जो सेलक्रोनिक का जो इन्वर्टर होता है दोस्तों, इसके साथ आप इसके ज़्यादा सेलक्रोनिक का सेम इन्वर्टर आप और भी इसके साथ पैरेलली कनेक्ट कर सकते हो। मान लीजिए मेरा आठ किलो वाट का इन्वर्टर है, मुझे और, और एक आठ किलो आठ किलो वाट का इन्वर्टर, तो हम उन दोनों को पैरेलली लगा सकते हैं और सोलह किलो वाट कर सकते हैं, सोलह किलो वाट कर सकते हैं दोस्तों। और ये है हमारा टेम्परेचर सेंसर जो कि बैटरी के साथ अटैच रहेगा दोस्तों, और बैटरी की जो कंडीशन है उसको सेंस करेगा इन्वर्टर की बैटरी कितना हीट हुआ या फिर नहीं हुआ दोस्तों। और आप देख सकते हो यहाँ पर जो कि फर्स्ट नट दिया गया है जो फोर पीस, जो कि आपकी जो इन्वर्टर है ये वॉल माउंटिंग इन्वर्टर है, मतलब कि आपकी जो वॉल पर रहेगा इन्वर्टर, इसलिए वो फर्स्ट नट दिया रहता है दोस्तों। और एक चीज़ है दोस्तों, ये है स्मार्ट डोंगल, जो कि आप कहीं पर भी रहो आपकी जो इन्वर्टर की जो कंडीशन है वो आपको फ़ोन पर दिखेगा। वाईफाई डोंगल बोला जाता है इसको, जो कि इन्वर्टर पर अटैच रहता है दोस्तों नीचे की तरफ। आपको दिखाएंगे फुल। आप देख सकते हो इसकी जो लुक है काफ़ी अच्छा लुक है, और इसके अंदर dual MPPT hybrid technology use किया गया है। मत साइड की तरफ भी देख सकते हो आप, कूलिंग फ़ैन है।
लुक वाइज इन्वर्टर काफ़ी अच्छा है इसकी चारों दिशाओं से। और इसकी जो प्राइस है दोस्तों, प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा प्राइस है। आप देख सकते हो यहाँ पर जो है कूलिंग फ़ैन दिए गए, जो कि हम कूलिंग फ़ैन आपको दिखा रहे हैं अभी। तीन कूलिंग फ़ैन है दोस्तों यहाँ पर, जो कि आपकी जो इन्वर्टर है उसको हीट नहीं होने देता। और ये जो इन्वर्टर है दोस्तों, आप इसे बाहर भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि I P sixty five इसके सर्टिफिकेट मिला हुआ है। और साइड पर दो स्विच है, जो कि एक पीवी को ऑन ऑफ करने के लिए दोस्तों, मतलब कि solar की जो पावर आ रही है उसे आप ऑन ऑफ कर सकते हो इसकी मदद से। और नीचे एक स्विच है जो कि इन्वर्टर को ऑन ऑफ करने के लिए है, जो कि ग्रीन कलर का दोस्तों आप देख सकते हो, ये है ऑन ऑफ बटन, जो आपकी जो इन्वर्टर की सिस्टम है उसे आप ऑन ऑफ कर सकते हो दोस्तों इसकी मदद से, जो काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हो दोस्तों इसकी जो बैटरी के वायर है आप देख सकते हो यहाँ पर, जो कि हमने यहाँ पर चालीस एम एम का वायर यूज़ किया था दोस्तों। काफ़ी अच्छा वायर है। और ये जो वायर है डीसी वायर है दोस्तों, आप देख सकते हो नेगेटिव और पॉजिटिव है। और यहाँ पर आपको ज़्यादा मोटा वायर ही लगाना है, क्योंकि इसकी जो इन्वर्टर इन्वर्टर की जो आपकी डिस्चार्जिंग करंट है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि एट किलो वाट का इन्वर्टर है दोस्तों, इसलिए वायर को आपको बहुत ही मोटा लगाना पड़ेगा दोस्तों। और इसके बाद आपको मिलेगा कॉमन वन टू थ्री। इस जगह पर आपको जो ऐसा करना है, यहाँ पर जो हमारा जो सी टी सेंसर है, सी टी सेंसर लगाने का पोर्ट है दोस्तों। और उसके बाद आपको दो पोर्ट मिलेगा, आप देख सकते हो, जो कि पी वी वन और पी वी टू मेंशन है। इस जगह पर आपको जो करना है वो है solar का जो हमारा इनपुट है नेगेटिव पॉजिटिव, उसको यहाँ पर पुश करना है दोस्तों, क्योंकि हमने पहले ही बोला था ये जो इन्वर्टर है Dual MPPT based है, मतलब कि डुअल टेक्नोलॉजी पर बना है। और देख सकते हो इसकी जो आउटपुट है और लोड है जो भी मेंशन है। और नीचे की तरफ जो है ये है वाईफाई डंगल जो हमने दिखाया कुछ टाइम पहले, उसको यहाँ पर लगाना है दोस्तों। चलिए इन्वर्टर, इन्वर्टर की फीचर्स के बारे में कुछ देखते हैं। और इसकी जो इनसाइड की जो भी कंपोनेंट है नीचे की तरफ उसको भी हम देखेंगे। अब देख सकते हो इन्वर्टर की जो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसकी जो स्क्रीन है वो एलसीडी स्क्रीन है दोस्तों, जो काफ़ी बढ़िया स्क्रीन है। और आपकी जो इन्वर्टर की जो ऑल इंडिकेशन है वो आपको फ़ोन पर भी दिखेगा, क्योंकि इन्वर्टर के साथ आपको डंगल भी मिल जाता है दोस्तों। और ये जो इन्वर्टर है आप इसे ऑन ग्रिड भी यूज़ कर सकते हो, ऑफ ग्रिड भी यूज़ कर सकते हो, दोनों ही यूज़ होता है दोस्तों। इसलिए इस इन्वर्टर को हाइब्रिड इन्वर्टर बोला जाता है। और इसकी जो कैपेसिटी है ये एट किलो वाट solar inverter है दोस्तों। और इसकी जो solar कैपेसिटी वो है ग्यारह किलो वाट, मतलब कि ग्यारह, ग्यारह किलो वाट तक आप इसके ऊपर solar की जो पैनल है उसको लगा सकते हो दोस्तों, ग्यारह किलो वाट तक। और आप चाहो तो आपको ग्रिड ईजिली आप ग्रिड को एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, मतलब कि बेच सकते हो दोस्तों, अगर आप इस इन्वर्टर को परचेस कर सकते हो, करते हो तो। इस इन्वर्टर की जो प्राइस है दोस्तों, प्राइस थोड़ी ज़्यादा है, एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास है। चलिए आपको इस जगह को खोल के दिखा देते हैं कि इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट है जो कि इनसाइड।
देख सकते हो यहाँ पर जो कि डीसी टर्मिनल है दोस्तों, इस यहाँ पर कुछ पीसीबी भी है। अब देख सकते हो ये जो डीसी वायर हमने यहाँ पर लगाया जो कि इसकी जो नाट वगैरह है काफ़ी मोटा है, क्योंकि इसकी जो डिस्चार्जिंग करंट है वो बहुत ज़्यादा है दोस्तों, 100 एम्पेयर के ऊपर डिस्चार्जिंग करंट है, क्योंकि ये 8 किलो वाट का इन्वर्टर है, इसलिए यहाँ पर अच्छे से काम करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ पोर्ट है जो कि ये सीटी सेंसर का पोर्ट है दोस्तों। जो भी आ, हम लोग सीटी सेंसर लगाएंगे या फिर बैटरी टेम्परेचर सेंसर जो भी है आ, वो सब जो पोर्ट है उसकी जो वायर है वो सब यहाँ पर लगेगा दोस्तों। और नीचे की तरफ देख सकते हो आप कुछ पोर्ट है यहाँ पर दोस्तों, जो कि इन्वर्टर को पैरेलली और इन्वर्टर से कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है दोस्तों। मान लीजिए कि आपके घर पर कुछ और भी दो इन्वर्टर है तो आप वो इन्वर्टर को इसके साथ पैरेलली वायर की मदद से कनेक्ट कर सकते हो। इसलिए सॉकेट जो है इन्वर्टर ने पहले से ही दे रखा है, जो काफ़ी अच्छा क्वालिटी है। और ऊपर पर ऊपर पर दो पोर्ट है दोस्तों, ये है लिथियम बैटरी के पोर्ट है, जो कि लिथियम बैटरी पर भी कुछ सेंसर वगैरह लगाने के लिए, जो कि आपकी जो इन्वर्टर है वो आपकी जो बैटरी की स्थिति या फिर कंडीशन है उसको टेस्ट या फिर वो उसको देखने के लिए ये पोर्ट यूज़ होता है दोस्तों। इन्वर्टर जो है काफ़ी अच्छा है टेक्नोलॉजी के मामले में और इसके जो फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं। और इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर जो पीवी का प्लस माइनस स्लॉट है, जो कि dual MPPT based inverter है दोस्तों, इसलिए यहाँ पर चार पोर्ट है, मतलब कि दो नेगेटिव दो पॉजिटिव। इसको आपको ऊपर खींच के इसको वायर डालने के बाद इसको वापस प्रेस करना है दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ पर चार स्लॉट है फुल, क्योंकि दो नेगेटिव और दो पॉजिटिव का होता है दोस्तों। आपकी जो solar की वायर है वो यहाँ पर डायरेक्टली आकर लगेगा दोस्तों। आप देख सकते हो इसकी जो solar solar पैनल की जो कैपेसिटी है दोस्तों वो 11 किलो वाट तक है। और उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर तीन कनेक्टर है, जो कि इनपुट है एक और आउटपुट है दो दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ पर एसी इनपुट हमने स्टिकर लगा दिया जाकि पहचानने में आसानी होगी किसी का भी। और दो यहाँ पर आउटपुट है, जो कि एक स्मार्ट लोड है और एक नॉर्मल लोड है दोस्तों। बहुत सारे लोगों के अंदर कन्फ्यूजन रहता है यही कि स्मार्ट लोड और नॉर्मल लोड के अंदर क्या डिफरेंस है, या फिर बहुत सारे इन्वर्टर रहता है उस पर मेंशन रहता है कि हेवी लोड और नॉर्मल लोड। तो दोस्तों आप लोगों को बोल देते हैं जो भी घर के जो कि इक्विपमेंट होता है, अप्लाइंसेस होता है, जितने भी स्मॉल साइज़ का अप्लायंस होता है, मान लीजिए लाइट, पंखा, टीवी, ये सब अप्लायंस जो है ये सब नॉर्मल नॉर्मल लोड के अंदर पड़ता है दोस्तों। और स्मार्ट लोड या फिर हेवी लोड के अंदर पड़ता है AC, motor, geyser, washing machine, जितने भी हेवी अप्लायंस होता है दोस्तों उसको आप स्मार्ट लोड पर चला सकते हो। इससे क्या होगा, इन्वर्टर पर कोई दिक्कत नहीं आएगा और इन्वर्टर अच्छे से वर्क करेगा दोस्तों। अगर आप वो हेवी अप्लायंस को नॉर्मल लोड पर चलाओगे तो शायद इन्वर्टर पर कोई दिक्कत हो सकती है। इसलिए कंपनी क्या करता है कि स्मार्ट लोड के लिए एक अलग स्लॉट करता है, जहाँ पर आप इजीली आपके घर की जो हेवी लोड है या फिर स्मार्ट लोड है उसको आप इजीली इसके ऊपर चला सकते हो दोस्तों। और ये जो इन्वर्टर है, आपको पहले भी मैंने बोल चुका हूँ, ये जो इन्वर्टर है, ये ट्रांसफार्मर से इसके अंदर ट्रांसफार्मर नहीं रहता दोस्तों, जो कि काफ़ी एक इसके लिए एक्सपेंसिव इन्वर्टर हो जाता है क्योंकि इसके अंदर ट्रांसफार्मर नहीं है। जितने भी इसके अंदर पीसीबी है, वो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मतलब कि स्मॉल साइज़ का पीसीबी यूज्ड होता है, इसके अंदर आईजीबीटी यूज्ड होता है, लेकिन ट्रांसफार्मर नहीं यूज्ड होता है दोस्तों। आप देख सकते हो, आपको शायद मालूम हो गया होगा कि स्मार्ट लोड और नॉर्मल लोड के अंदर क्या डिफरेंस है दोस्तों। और ये इसका एसी इनपुट, आप अंदर की भी वायरिंग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मेंशन भी है अंदर की वायरिंग। और आप स्मार्ट लोड के अंदर अगर पॉसिबल हो तो स्मार्ट लोड के अंदर हेवी लोड की जो अप्लाइंसेस होते हैं वही सब चलाइए इसके अंदर, क्योंकि इस पर कुछ दिक्कत नहीं होगा दोस्तों आपकी। और ये जो इन्वर्टर है आपकी अच्छे से परफॉर्म करेगी दोस्तों। अब देखते हैं इन्वर्टर की, आप देख सकते हो ये जो वायर है, ये वायर आपको इन्वर्टर के अंदर ही मिलेगा दोस्तों, वायर को अलग से परचेस करने की ज़रूरत नहीं। आप देख सकते हो फिफ्टी स्क्वायर एम एम बैटरी का वायर है और ये सब जो इनपुट और आउटपुट वायर है, जो कि आप चाहो तो आप टेन स्क्वायर एम एम का भी वायर यूज़ कर सकते हो इनपुट पर, लेकिन बैटरी का जो वायर है दोस्तों उसको आपको fifty square M M use करना है। और ये है ए सी डी बी बॉक्स दोस्तों, जिस पर आप देख सकते हो कि एस पी डी लगा है, जिसको बोला जाता है सर्ज प्रोटेक्ट डिवाइस। इसका जो मेनली काम है, जो ग्रिड का जो फ्लैक्चुएट होता है, मतलब कि मान लीजिए आपके घर की जो इलेक्ट्रिक है उस पर कुछ फ्लैक्चुएशन होता है या फिर कुछ होता है, तो आपकी जो है वो एस पी डी लाइन को डिस्कनेक्टेड कर देगा। और ये है दोस्तों डी बी बॉक्स, जो कि ए सी डी बी बॉक्स बोला जाता है इसको। ए सी इनपुट के लिए दो एम सी बी, और आप देख सकते हो नॉर्मल लोड के लिए एक और एक स्मार्ट लोड के लिए। इस यहाँ पर भी हमने स्टिकर मेंशन कर दिया, जाकि मतलब कि आप लोगों को समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो इसलिए, क्योंकि यहाँ पर चारों दिशाओं से प्रोटेंशन है। आप देख सकते हो एसी का जो इनपुट है उस पर भी एमसीबी है। और आपको इतना सारा प्रोडक्ट जो है अलग से परचेस करने की ज़रूरत नहीं। ये जो है Cellcronic Inverter खुद उनकी जो पैकेजिंग है उसके अंदर आपको भेज के देता है, क्योंकि कंपनी ने शायद पैसा तो पहले ले लिया, लेकिन उन लोगों को प्रोटेंशन, वो लोग प्रोटेंशन ज़्यादा सोचते हैं शायद, इसलिए उन्होंने खुद का जो डी बी बॉक्स है या फिर एस पी डी है, एम सी बी है, वो सब खुद बना के भेजता है पैकेजिंग के अंदर। आप देख सकते हो जो भी यह सब जो प्रोडक्ट था हमने इन्वर्टर के जो अनबॉक्सिंग करने टाइम आपको पहले भी दिखाया था, जो कंपनी ने भेजा है हमारे पास इन्वर्टर और इसकी जो A C D B, D C D B जितने भी डी बी बॉक्स है, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है दोस्तों, काफ़ी क्वालिटी का बॉक्स है। आप अगर मार्केट पर भी किनने ख़रीदने जाओगे तो कम से कम आपको पाँच हज़ार के आसपास रुपए लग जाएगा ए सी डी बी और डी सी डी बी पर। तो उस हिसाब से कंपनी ने कंपनी ने भेजा है दोस्तों।
आप देख सकते हो इसकी जो क्वालिटी के बारे में जितने भी है, अच्छी क्वालिटी है। और चलिए आपको दिखाते हैं अभी डिस्प्ले की तरफ। अभी देख सकते हो इस पर बैटरी कनेक्टेड नहीं है, नो बैटरी वहाँ पर इंडिकेशन दे रहा है। और ये जो इन्वर्टर है फुल्ली डिजिटल इन्वर्टर है, आप इसकी सिस्टम सेटअप पर देख सकते हो, battery setting, system setting और ग्रिड सेटिंग, आप कुछ भी कैलिब्रेशन कर सकते हो। आपकी मदद मतलब कि आपकी जो मतलब कि आपकी जो खुद की पैरामीटर है, आप चाहो तो उसको भी आप चेंज कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर जो बैटरी सेटिंग है उसके अंदर बैटरी मोड भी मेंशन है, जो कि अभी आप देख सकते हो लिथियम में यूज़ बैटरी है। आप कितने करंट पर चार्ज करोगे बैटरी का, बैटरी का कितने एज का बैटरी है, सब कुछ यहाँ पर मेंशन है दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हो यूज़ बैटरी भी लिखा है, मैक्सिमम चार्ज फोर्टी एम्पेयर और डिस्चार्ज करंट कितना है देखिए one eighty five ampere discharge current है। आप चाहो तो उसको भी कस्टमाइज़ करके थोड़ा कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो।